To the world of Tinku Bhai dot com. Friends, आज इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा आपका जो mobile phone है अगर उसको factory reset करना चाहते हैं, स्पेशली एंड्रॉयड बेस्ड आपका mobile phone है, तो आप उसको उसका जो factory reset आप कैसे कर सकते हैं उस mobile phone को। फ़िलहाल मैं अभी ये Nexus 4 यूज़ कर रहा हूँ, उसको password reset करना चाहता हूँ, but due to some reason मैं एक्चुअली इसका जो password है वो भूल गया हूँ, तो मुझे अब इसको factory reset करना पड़ेगा और factory reset की वजह से मेरा जो अपना डेटा होगा वो सारा का सारा इसमें डिलीट हो जाएगा। अभी जैसे कि आप देख रहे हैं कि फ़ोन अभी स्विच ऑफ है, तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको ये जो बटन आप देख रहे हैं ना पावर का, इसको प्रेस करना है, प्लस वॉल्यूम की दोनों की, वॉल्यूम बोथ की, इन तीनों को आपको इकट्ठा प्रेस करना पड़ेगा और जो ऑप्शन आएगा मैं आपको बताऊंगा, उस हिसाब से आप इसको रिकवर कर पाएंगे। आप देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ। फिलहाल मैं अपना इसका जो पावर का बटन है उसको क्लिक कर रहा हूँ और ये वॉल्यूम प्लस और माइनस दोनों तीन, यानी कि तीन बटन प्रेस होंगे, एक वॉल एक प्रेस का होगा, दूसरा ये, तीसरा ये, इकट्ठे करूँगा मैं। ये देखिए मैंने प्रेस कर दिया, it will take time, थोड़ा टाइम लेता है। ये देखिए जैसे ही मैंने प्रेस किया तो क्या लिखा आ रहा है, स्टार्ट का आ रहा है। ये देखिए मैं उसमें चेंज करता हूँ, यहाँ प्रेस करूँगा तो ऊपर वैल्यू चेंज हो जाएगी। मैंने प्रेस किया पावर ऑफ, मैंने पावर ऑफ तो करना नहीं है। Recovery mode, yes recovery mode. अब रिकवरी मोड को चूज़ करने के लिए आपको ये पावर का बटन आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो आपको ये क्लिक करना पड़ेगा। जैसे किया, it will take time. देखिए स्टार्ट हुआ है, ये Nexus 4 है। अब क्या कह रहा है, it's saying that no command. अब मोस्ट प्रॉब्ली यूज़र्स को ये प्रॉब्लम आती है और वो रिकवर नहीं कर पाते अपना, इसको factory reset नहीं कर पाते। करना कुछ नहीं है, वॉल्यूम का जो अप की है ना, अप की, इसको प्रेस करना है और एक पावर बटन, ये देखिए यहाँ फिलहाल मैं अप की पावर बटन, अप की पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए इकट्ठा प्रेस कर दिया मैंने इसको। देखिए जैसे ही मैंने अप की और पावर बटन को बटन प्रेस किया, अब इसमें ऑप्शन आ रहे हैं। पहला ऑप्शन क्या आ रहा है देखिए, reboot system now, apply update from ADB, wipe data, factory reset. So right now I am going to wipe data, मतलब मैं अपना डेटा पूरा डिलीट कर रहा हूँ और factory reset कर रहा हूँ। रीज़न क्या है कि मेरे को इसका जो password है ना, मुझे नहीं पता इसका password, इसका पैटर्न, तो उसकी वजह से, उस रीज़न की वजह से मेरे को इसको factory reset करना पड़ेगा। अब ये जैसे ये जो चूज़ होता है ना, यहाँ से होता है। ये देखिए मैं ऊपर का बटन कर रहा हूँ तो ऊपर जा रहा है, नीचे का बटन प्रेस कर रहा हूँ तो नीचे जा रहा है। अब मैं नीचे का बटन प्रेस किया मैंने, अब देखिए करने के बाद ये जो बटन आ रहा है ना पावर का, इससे सिलेक्ट किया जाता है। इसको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, वाइप डेटा factory reset, इस पर क्लिक कर रहा हूँ। देखिए जैसे क्लिक कर रहा हूँ, अब इसमें क्या ऑप्शन आ रहा है, एंड्रॉयड सिस्टम रिकवरी। अब इसमें जो ऑप्शन आ रहा है ना, yes delete all user data, अब इसको सिलेक्ट करना है। यहाँ नीचे जो बटन प्रेस करेंगे तो नीचे जाएगा। अब मैं नीचे को प्रेस कर रहा हूँ, अब मैं ओके का बटन प्रेस करूँगा।
ये पावर का जिसे सेलेक्ट किया था मैंने। अब ये देखिए क्या आ रहा है, wiping data, formatting data. Friend, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। और जो इसका पर्पस क्या था आपको बताना है कि factory reset कैसे किया जा सकता है आपका mobile phone, specially Android based, वो भी Nexus 4 के लिए। अभी इसमें जो डेटा है वो वाइप हो रहा है, डिलीट हो रहा है। It will take time. ये देखिए वाइपिंग डेटा, डेटा वाइप हो रहा है इसमें। ये जो देखा जाए सिक्सटीन जी बी का mobile phone है जो मार्केट में लॉन्च हुआ था ना, सिक्सटीन जी बी का है, तो इसमें जो डेटा है ऑलमोस्ट फुल होगा, तो it will take time to format, ये थोड़ा टाइम लेगा। अब ये देखिए इसमें क्या कह रहा है, दोबारा पूछ रहा है, एक तरह से देखा जाए wipe data, formatting data, data wipe complete, data wipe इसका कंप्लीट हो गया। अकॉर्डिंग टू दिस जो फॉर्मेटिंग है वो कंप्लीट हो गई है, अब factory reset हो गया ये। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको रिबूट सिस्टम नाउ आ रहा है ना लिखा हुआ, यहाँ पे मैं इसको बटन ओके पे प्रेस करूँगा। अब मैं इसको रिबूट कर रहा हूँ। अकॉर्डिंग टू दिस ये जो पार्टीशन है वो उसको फॉर्मेट हो गया है, डेटा वाइप हो गया है, तो अब ये बिल्कुल न्यू हो गया एक तरह से आपका mobile phone, यानी।